जैसे कि आपको जाद होगा कि हमने काफे डिटेल में कीवर्ड रिसर्च पड़ी थी और हमने ये भी देखा था कि कीवर्ड को कैसे आपने रिसर्च करना है तो इसको शॉट लिस्ट करना है और उसको और गनेस्ट करना है लेकिन वो कीवर्ड की Access हैं हमने की क्यों थी असल में तो वो कीवर्ड अब हमें काम आएंगे क्योंकि जब हम आप्टिमाइज करते हैं तो हम वही कीवर्ड जो है वो यूज करते हैं अपने content के अंदर so मैंने जैसे एक example ली थी mobile store की so आपको याद होगा कि हमने mobile store किये गे mobile phones, mobile phone accessories और इस तरह से मिलते जोलते हमने keyword research किये थे क्योंकि मुझे ये लगा कि अगर मैं mobile store open करूँगा तो मेरी जो audience है वो इस तरह से keywords धुन्डेगी और हम हम चाहेंगे कि हमारी website उस तरह से optimize हो जाए तो ठीकती लेकिन उसको optimize करना कैसे है असल में अब हम यह discuss कर रहे हैं so मैंने जब keyword research किये तो मैंने कुछ इस तरह से groups बनाए और जो कि मैंने बताया था कि जब आपने keyword research करने है तो आपने उनके groups बनाने हैं और हर group में एक primary keyword होगा जैसे कि आप देख सकते हैं कि चार groups है और चार different groups हैं इनमें different sense बन रही है लेकिन जो groups हैं इनमें जो हर group के अंदर जो keywords हैं वह आपस में मिलता जूलते हैं सो होता किया है कि आप जब keyword research करते हैं तो आप हर group में एक primary keyword लेते हैं और इसे मिलते जूलते keywords को उसी group में डाल देते हैं यह group तकरीबं 5-12-10-15 इसके around आप अपने keyword के groups मना सकते हैं कोशिश करें कि keyword के groups छोटे रखें अगर आपको यह लगे कि group में different किसम की keywords आ रहे हैं त आपके एक ग्रूप में सबको आप उसमें गुसाते हैं तो इससे फाइदा यह होगा कि आप जड़ा तर optimize कर सकेंगे अपने content को different groups के गेंश यह मैंने चार groups बनाए इन में से मैं एक group पकड़ूँगा और उनको मैं कि पेज के साथ assign कर दूँगा जितने भी groups आप बनाएंगे बिसिकली हर ग्रूप एक पेज के साथ assign करना जरूरी है आप उनके साथ एक ग्रूप अटाच कर सकते हैं लेकिन अगर आप नई website बना रहे है तो अगर उसने keyword search नहीं की तो उसके pages भी नहीं है तो आप क्या करेंगे कि आप उनको ग्रूप दिखाएंगे और उनको बताएं है और आपको लगता है कि आपकी टागर औरियंट सेर्च कर सकती है और अगर सच करके आए तो आपको सेल जनेरेट हो सकती है तो आपने लेना है कि इस ग्रूप के आपर मुझे एक पेज बना लेना चाहिए ताकि हम उसके आपर optimize करें तो यह optimization की जो मैं बात कर रहा हूं व वो mobile phone, mobile phone prices, latest mobile phone और इससे हैं डिफरेंट जो है मैंने keyword एक ही जगह पर रख दी है इसमें देखने होली बात यह है कि mobile phone मेरा primary keyword था देखें फिर मैंने mobile phone के साथ prices देखी मैंने mobile phone के साथ latest लगा दिया, online देखा यह सब वो searches हैं जो हमारी target audience सर्च कर रही है इसमें हमारा कुछ नहीं है या आपने भी अपनी कोई personal इसमें टेक नहीं डालनी उसमें सिर्फ आपने ये करना है कि आपने गूगल से ये पिक करने है तो आपका personal opinion इसमें नहीं आ सकता आपका personal opinion आएगा जब आप keyword research करेंगे तब आप सारे के सारे keywords Google में डाल कर उसको research कर ले कि उसके गेश् किया है उसको Excel sheet में डाला है वह डेटा आपने यूज करके keyword groups मनाने हैं और groups मनाकर आपने associate करना है जैसे कि हमने पहले जिकर किया कि title और description meta tags जो होते हैं वो on page की पहली condition है या पहली शुरुवाद वहां से होती है अब ये keywords मैं मैंने कैसे title में डाले आप देख सकते हैं कि मेरे different keywords एक ही phrase के अंदर repeat हो रहे हैं for example जब मैं लिखूँ latest online mobile phone prices in Pakistan तो इसमें काफी keywords मैंने merge करके एक लंबी सी phrase बना दी जो Google को ये बताने की कोशिश की कि इसमें काफी सारे keywords हैं और चुकि ये सब keywords Google में लोग search करते हैं तो मैं चाहूँगा कि इसमें maximum मैं इसको keyword in maximum keywords को मैं title के अंदर लिखूँ for example mobile phone मेरे keyword था तो वो mobile phone भी आ रहा है मेरा mobile phone prices था तो mobile phone prices भी आ रहा है और उसके बाद latest mobile phone सा वो भी आ रहा है उसके बीच में और mobile phones in Pakistan गोया कि ये इकठे नहीं आ रहा लेकिन mobile phone prices in Pakistan मैंने लिखा है तो Google इतना intelligent है कि अगर कोई mobile phone in Pakistan सर्च कर रहा हो तो mobile phone prices in Pakistan page rank कर सकता है क्योंकि mobile phone in और in Pakistan के बीच में सिर्फ prices का word है तो ये पूरा title इसलिए sense बना रहा है क्योंकि मैंने सारे के keywords उसमें properly use किये हैं और मैं चाहूंगा कि सब searches Google इनको title में देखे क्योंकि मैं ये चाहता हूँ कि Google जब मेरा title देखे तो उसको पता चले कि ये title कि page के उपर है और कि topic के बारे में है और मेरा topic है mobile phones तो मैं ये चाहता हूँ कि mobile phones के ओपर मेरा ये page optimized रहे तो मैंने उसको यूज किया title के अंदर और यही काम में description में भी करूंगा लेकिन चूंकि हमारे बारे description की length ज्यादा होती है और मैंने ये भी बिताया कि हम 300 characters तक जा सकते हैं लेकिन ज्यादा लोग recommend करते हैं कि 156 तक ही आप for example मैंने लिखा get updates on the latest mobile phone prices in Pakistan पहले sentence मैंने जब लिखा get updates इसका मतला मैं लोगों को invite कर रहा हूं कि आप updates लें on latest mobile phones in Pakistan लेटर mobile phones in Pakistan के ओपर तो यही मेरा keyword था उसके अंतर mobile phones, mobile phones in Pakistan लेटर mobile phones जिस सब तौबर हो रहे है prices के section मैंने आगे discuss किया जिसमें second line में हमारा मोबाइल स्टोर का नाम ABC मोबाइल है तो ABC मोबाइल is an online phone store and we provide updated prices on latest smartphones इसमें मैंने ना सिर्फ prices का word यूज़ किया बलके मैंने smartphones भी यूज़ कर लिया क्योंकि मुझे लगता है कि synonym type word है जो के अगर कोई mobile phones लिख रहा हो तो है कि अगर आपको लगे कि स्मार्ट फून भी लोग सर्च करते हैं तो स्मार्ट फून को डिफेंट ग्रूप बनाकर टॉप पर उसके डिफेंट जो है टाइटल और डिस्क्रिप्शन ना कर एक नए आपका जो है वो वेक्सरेट और बिजनस पहले ताकर जब भी कोई कुछ पी सर्च करें आपकी बिजनस से रिलेटेड अल्टिमेटल उनको आप मिल जाएं तो टेक्निकली इसको देखूंगा तो वो कुछ इस तरह से दिखाए देगा इसमें टाइटल यह एक्सलों को परिशानी होती है कि हम कैसे याद करें या कैसे लिखें आपको याद हो कि मैंने आपको यह बताया था कि आपने सीखनी इतनी है जितनी SEO की हद तक आपको आ जाए इसमें बहुत साथ टूल्स भी अवेलेबल हैं जो आपके जिन्दगी असान कर देते हैं आपको HTML सीखने की भी जरूरत नहीं है बस आपको समझने की जरूरत है और आप उन टूल्स को यूज करके अपना टाइटल कितना लंभा लेकुतना लंबा लिक सकते हैं और आपको निक्षिप्षिट्षन एम्त है इस तरह से było आपको नज़र आता है सर्च के अंदर इसको सर्च स्निपट भी बोलते हैं यह मैं आपको लाइव डेमो भी करके दिखा देता हूं कि यह कैसे पॉस्विबल है आए देखते हैं मैं गूगल पर जाओंगा और लिखूंगा आप अपको यह अपना टाइटन लिखेंगे यहां डिस्रिप्शन लिखेंगे और यहां पर अपना यूरल लिखेंगे तो आपको बेसिकली वह नीचे पूरा वह बता देगा कि किस तरह से आपका वह टेक्स डेजर आएगा मैं कुछ भी यहां पर लिखूंग वह आपको नीचे लाइव दिखाएगा तो देखेंगे यहां पर लिखेंगे तो अकसर यह भी होता है कि आप कम टेक्स में आपकी स्पेस ज्यादा कवर हो जाती है तो गूगल आपके सिर्ए दीखता है आपके और पहलाओ भी देखता है वह यह भी देखता है कि सर्च कितनी एक्सेंड हो ह्री है मैं एक जामपल लेता हूं मोबाईल फॉन्स निछे बिल् Hahn विए मैं पाकिस्तान, तो आप देखेंगे जैसे इसे मैं लिख रहा हूँ वो यह से गोगल मैं वो मुझे दिखा रहा है कि गोगल में यह कैसे नज़र आएगा, और अगर मैं इसी में इसी में मैं आग डिस्क्रिप्शन लिखूं आप देखेंगे कि जैसे इसे मैं description लिख रहा हूं तो मुझे नीचे उसका live demo दिखा रहा है और साथ में ये भी बिता रहा है कि मैंने कितना लंबा यानि मरी characters की length क्या है अब तक मैं 28 characters की लिख चुका हूँ, title मैं 25 characters की लिख चुका हूँ इसका मतलब ये भी है कि मैं अभी गुंजाईश है, मैं title और description और भी बढ़ा सकता हूँ और यहाँ पर मैं अपनी domain लिख कर ये भी देख सकता हूँ कि मैंई domain के साथ वो कैसे लगेगा आप देखेंगे जैसे मैंने abcmobile.com लिखा उसमें मुझे green color में नीचे दिखा दिया ये tool आप यूज कर सकते हैं अपने लिए भी और आप इसमें description लिख कर देख सकते हैं कि आपका वो text कैसे नज़र आएगा जैसे कि आपने देखा कि मैंने seo mofo से title लिख कर description लिख कर मैंने अपना snippet generate कर लिया और यही चीज आप गूगल को आप इस पर ये लिख कर देख सकते हैं कि आपका गूगल में कैसे नज़र आ रहा है अगर आपने html generate करनी है तो उसके लिए भी आप और भी generator दूंड सकते हैं काफी आपको text वो मिल जाएंगे generators जो आपका html tags वगरा generate कर सकते हैं आपने ये काम हर page के लिए करना है आप याद रखिए का दितने भी आपने keyword group सर्च की हैं वो आपने हर page पे optimize करने है तो ये काम repeat होता है हर page के लिए क्योंकि आपने SEO हर page की करनी है और आप चाहते हैं कि आपका हर page rank करने के काबिल हो जाए इसलिए जरूरी है कि आप हर page की keyword research भी करेंगे तो आप हर page की उसको optimize भी करेंगे और हर page का एक keyword का group बन जाता है जो आप उसके लिए use करते हैं group बनाने से एक फाइदा और भी होता है वो फाइदा ये कि जब आप एक page का group बना लेते हैं तो आप कोशिश करते हैं कि वो keywords दूसरे page पर assign ना हो आप page 1 के group 1 keywords को आप page 2 के उपर use नहीं कर सकते जो है वो सब आप जब उसको optimize करेंगे इससे यह होगा कि आपको डूपलिकेट नहीं होगा तो गूगल आपको आप नहीं करेगा कि आपने मतलब अपना ही content copy किया है या आपके एक ही pages दो keywords के उपर rank कर रहे हैं तो गूगल confused हो जएगा कि किस keyword के उपर मैं किस page को rank कर हूँ क्योंकि दोनों में वो आ रहा है कोशिश करें कि focus रखें अपनी approach और जादा से जादा यूज़ करें वो keywords जो आपने इस group में assign किये हैं अगर आपके पास और keywords हैं उसके लिए और page बनाएं और उसको वहाँ पर optimize करें अगर वर्डपेस यूज़ करते हैं तो यह जो मैंने exercise की basically यह जो tags हैं यह उसके लिए यूज़ होते हैं जो html websites के लिए हैं लेकिन cms की हमने बात की थी कि उससे जिन्दी असान हो जाती है अगर वर्डपेस यूज़ करते हैं जो कि हमने recommend भी किया है आप वर्डपेस यूज़ करते हुए एक plugin इंस्टॉल कर सकते हैं जो आपको कुछ इस तरह से option देता है जब आप पेज के टाइटल या page create करते हैं तो आप इस तरह से आपको किस तरह से गूगल में नजर आएग अब exactly यही से देख लेंगे कि आपको गूगल में किस तरह से नजर आएगा और आप इसी को यहीं पर optimize कर लेंगे इस तरह से आपकी on-page optimization जो metatags वाला पार्ट है वो अच्छी तरह से पूरा हो जाएगा इसके बहुत हमें तो आपको यह पता चल जाएगा कि यह टूल जो है वो किस तरह से आपको गूगल में text दिखाता है लेकिन उसके लावा भी आप tag generator मिल जाते हैं जो आप जिससे आप metatags generate कर सकते हैं तो मैं आपको भी live दिखाऊंगा कि किस तरह से आप different metatags generator यूज करके अपने जो html coding है वो आप उसको generate कर सकते हैं आइए देखते हैं मैं google पर जाऊंगा और यहाँ पर लिखूंगा metatags generator जैसे मैं metatags generator लिखूंगा मुझे google काफी results दिखाएगा आप इनमें से कोई भी use कर सकते हैं लेकिन जो हमारा recommended है वो SEO chat का tool है जिसको आप click करेंगे और आपको एक नया page open होगा उसमें आप देखेंगे कि SEO chat का advanced metatags generator यह आपको एक option दे रहा जिसमें काफी सारा data fill करके लिचे tag generate कर सकते हैं यह बहुत सारे और भी tags हैं जिसमें हमने अबी जिकर नहीं किया जिनका लेकिन अगर मैं चाहूं तो मैं इसको सबको fill कर सकता हूँ so let's suppose कि मैं लिखता हूँ mobile phones in Pakistan यह मेरा title है और मैं description भी लिख देता हूँ और इसी तरह से मैं keywords भी कुछ लिख देता हूँ जिसमें mobile phones मेरा keyword होगा और फिर mobile phone prices भी हो सकता है याद रहे कि यह हम use Google अब इसको consider नहीं करता है लेकिन बहुत सारे इसको अभी भी यूज करते हैं इसके लब आप नाटी भी आप options देख रहे होंगे यह बहुत extended meta tags हैं जिसकी हम बार में detail में बात करेंगे लेकिन इस topic में हम सिर्फ title description और keywords की बात कर रहे हैं जो के main सबसे ज़्यादा important tags हैं जो आपको use करने हैं जैसे आप यह लिख लेंगे अपने tags तो आप इसको create meta tags करेंगे जैसे कि आप देखेंगे उसने मुझे HTML generate कर दिया इसमें मुझे उसने title भी दिया, description भी दिया, keywords भी दिया और उसने फिर खुद से एक distribution का tag भी generate कर दिया यह वो tag हैं जिसको मैं अगर खुद copy कर सकूँ तो आप खुद भी इसको Google में copy कर सकते हैं अगर आप खुद नहीं करना चाहते हैं तो आप developer से भी करवा सकते हैं तो यह आपको tags लिखने की जरुतनी है, इस tag generator से आप अपने tags build कर सकते हैं बड़ी असानी के साथ, इस tool के साथ आप अपने tags generate कर सकते हैं तो अगर आपको HTML नहीं भी आती तो आप SEO chart के इस tool के अपर जाएं और इसके अपर अपने tags लिखें जो भी आपने title और description लिखनी हैं उसके बाद generate कर दें तो आपको बड़ी असानी से HTML उसकी generate हो जाएगी और